शादी का नया सीजन शुरू होने वाला है तो जो डिजाइनें बन रही हैं गोटा पत्ती की या हैंडवर्क की या फिर आजकल के नए वर्क की, तो फिर सीजन नया है तो डिजाइनें पुरानी क्यों? नमस्कार देवी और सज्जनों, मैं हूं गोपाल और आज आपका भाई आपके लिए लेकर आया है दो ओढ़ने की ऐसी डिजाइनें जिन्हें आप देखेंगे तो देखते ही आपका बनवाने का मन जरूर करेगा। जब भी बनवाने का मन करे आप अपनी ओढ़नी को लेकर पहुंच सकते हैं Suman fancy and gota store, Shiv market, bus stand Ranoli, यानी कि आपके GOPAL BHAI RANOLI की शॉप पर। वर्क आपको मैं एक तो दिखाई रहा हूं, काफ़ी खूबसूरत और सुंदर सा वर्क, एकदम नए डिजाइन का। गोटापत्ती का इसमें कहीं भी उपयोग नहीं करा गया है, एकदम नई सा वर्क, एकदम नया सा वर्क आपके लिए तैयार करा गया है। बूटियां इसकी देखें तो आप देखेंगे कि वास्तव में काफ़ी खूबसूरत और सुंदर सी, ओढ़ने में कुछ अलग ही दिख रही है, सारी की सारी अलग अलग कलर की। वो है येलो में है, नीचे वाली है वो अलग कलर की है, बीच में जो चांद बनाया गया है वो अलग ही रंग का बनाया गया है। दो बूटियों को एक जगह करके काफ़ी खूबसूरत और सुंदर सा बनाया गया है। आपको ये चीज़ पसंद आ रही है तो आप वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत जल्द हम एक आज तक का सबसे बेहतरीन ऑफर लेकर आने वाले हैं जो केवल सब्सक्राइबर्स के लिए होगा। जिसने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उसके लिए वो ऑफर होने वाला है। तो आप इंतजार किस चीज़ का कर रहे हैं? सब्सक्राइब वाला बटन दबाइए और इस ओढ़नी का पूरा लुक देखिए आप, कितना खूबसूरत और सुंदर सा पूरी ओढ़नी दिखा रहा हूं मैं, कोई भी चीज़ उसमें छुपी हुई नहीं है। पूरे का पूरा साइड का लुक है, बूटियां पूरी आ रही हैं, बेल है वो कितनी अच्छी लग रही है। आप भी अगर ऐसा वर्क बनवाना चाहें तो आप बेझिझक अपने कदमों को Suman fancy यानी कि आपके GOPAL BHAI RANOLI की शॉप की तरफ बढ़ा सकते हैं। अब ये तो आपने देख ही लिया, अब देखते हैं दूसरे वाला वर्क जो इसके नीचे है और कुछ है इस तरह का, एकदम हट करके। बेल इसकी दिखाऊं मैं आपको तो काफ़ी सुंदर, एकदम अच्छी सी। एक बात और पूछूं, दोनों में से आपको कमेंट करके बताना है कि कौन सी बेल ज़्यादा सुंदर लगी, ये वाली या फिर वो। थोड़ा नज़दीक से मैं आपको दिखाऊंगा तो और सही समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार की ये बेल होने वाली है। लेकिन गोटा पत्ती का वर्क इसमें भी नहीं करा गया है, जैसे हैंडवर्क होता है उस प्रकार का वर्क हमने करने की कोशिश की है। बीच में छोटे-छोटे स्टोन लगा करके काफ़ी अच्छी तरीके से इसे डिजाइन करा गया है। नई डिजाइनें अगर आपको बनवानी है तो आप कहीं भी और भटकने से अच्छा है, कहीं भी और तलाशने से अच्छा है कि आप आपके GOPAL BHAI RANOLI के शॉप से आकर के नई और एकदम बेहतरीन सी डिजाइनें बनवा सकते हैं। सारी डिजाइनें हम यहाँ पर यूट्यूब पर भी नहीं डालते हैं क्योंकि बहुत जल्द मार्केट में कॉपी हो जाती है, तो हम कोशिश यही करते हैं कि आपको मिले हमेशा कुछ नया। पूरी ओढ़नी का लुक है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। छोटी-छोटी बीच में कलरफुल बूटियाँ हैं वो है, और बीच में सुंदर सी रंगीन सी बेल आपके लिए बनाई गई है। इस ओढ़ने में ये कैसी लग रही है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। दोनों में से कौन सी डिज़ाइन पसंद आई वो भी आप बताने वाले हैं, क्योंकि आपका कमेंट जब मिलता है, सुझाव मिलता है तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और मैं और बेहतर करने की कोशिश करता हूँ। बेल और बूटी का कॉम्बिनेशन आप देख ही रहे हैं, काफ़ी अच्छा और सुंदर सा। दो डिजाइनें दिखाई। अगले वीडियो में मैं और भी डिजाइनें जो नई बनी है वो दिखाने वाला हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जैसे ही मैं वो अपलोड करूं आपको सबसे पहले देखने को मिलती रहे और आप फैशन के इस दौर में अपडेट बने रहें। Thanks for watching this video.